हर साल दस जन्वरी को हम विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाते आये हैं यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अपनी भाषा की तुलना कभी किसी दूसरी भाषा से मत कीजिए क्योंकि चांद और सूरज में भी समानता नहीं है क्योंकि चांद और सूरज में भी समानता नहीं है दोनों ही अपने समय पर आते हैं और अपने समय पर जाते हैं हम यहाँ गर्व के साथ कह सकते हैं कि वर्ष 2030 तक हमारे देश में हमारे विश्व में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली बोली के रूप में हिंदी ही है आगे और हर पांचवा व्यक्ति हिंदी जानेगा तु खुद की खोज में निकल तु किसलिए हताश है तु चल तेरे वजूद की समय को भी तलाश है जो तुझसे लिप्टी बेडिया समझना इनको वस्त्र तू ये बेडिया पिगाल कर बनाले इनको शस्त्र तू तू खुद की खोज में निकल जला के भस्म कर उसे जो क्रूरता का जाल है तु आरती की लौ नहीं तु क्रोध की मशाल है चुनर उडा के द्वज बना गगन भी कपकपाएगा अगल तेरी चुनर गिरी तो एक भूकम पाएगा मुठी में कुछ सपने लेकर भरकर जेबों में आशाएं दिल में यहीं अर्मान कि कुछ कर जाएं कुछ कर जाएं सूरत सा तेज नहीं मुझमें दीपक सा जलता देखोगे अपनी हद रोशन करने से तु मुझको कब तक रोकोंगे तु मुझको कब तक रोकोंगे मैं उस माटी का व्रिक्षनी जिसको नदियोने सिंचा है मैं उस माटी का व्रिक्षनी जिसको नदियोने सिंचा है बंजर माटी में पल कर मैंने मृत्यू से जीवन खीचा है मैं पथर पली की इबारत हूँ सीसे को कब तक तोड़ोगे मिटने वाला मैं नाम नहीं तु मुझको कब तक रोकोंगे तु मुझको कब तक रोकोंगे इस जग में जितने जुल्म नहीं उतने सहने की ताकत है तानों के भी शोर में रहकर सच कहने की आदत है मैं सागर से भी गहरी हूँ मैं सागर से भी गहरी हूँ तुम कितने कंकर फैकोगे चुन-चुन कर आगे बढ़ूँगी मैं, तुम मुझको कब तक रोकोगे, तुम मुझको कब तक रोकोगे सेंट पॉल्स परिवार की ओर से आप सभी को विश्व हिंदी दिवस की घेर सारी शुब कामना है